Hello everyone, welcome to Challenger classes. अभी हम क्लास टेंथ का सिक्स चैप्टर पढ़ने वाले हैं। सिक्स चैप्टर जो triangle है। triangle एक बहुत अच्छा चैप्टर है और cbse बोर्ड के हिसाब से देखा जाए तो बहुत स्कोरिंग चैप्टर भी है और इसका सिलेबस भी बहुत कम हुआ है। उस सिलेबस के हिसाब से देखा जाए तो ये बहुत ज्यादा वेटेज में पूछा जा रहा है और इस चैप्टर में बच्चों के बहुत सारे डाउट भी रहते हैं। इस चैप्टर को हम इतने सिंपल लेवल से लेके इतने अच्छे लेवल तक ले जाएंगे कि आपके सारे डाउट बिल्कुल आसानी से क्लियर हो जाएंगे। इसके लिए बस आपको एक काम करना होगा, जितने भी प्लेलिस्ट में वीडियो जाएंगे सबको वन बाय वन करके देखना होगा, कोई भी वीडियो को स्किप नहीं करना होगा। इसलिए कि आपके सारे कॉन्सेप्ट को बूस्ट करने के लिए मैंने जो भी तरीके से जैसे समझाने वाला सब कुछ सीखने वाले हैं हम यहाँ पर। तो चलते हैं आज अपने चैप्टर की तरफ और उसको बहुत अच्छे और बहुत सिंपल तरीके से सीखते हैं। सबसे पहले इस चैप्टर में हम क्या सीखने वाले हैं, कैसे सीखने वाले हैं, सब चीजों पे बात करते हैं। ठीक है, चैप्टर में triangle चैप्टर है, तो triangle चैप्टर में हम क्या क्या सीखेंगे उन चीजों पे एक एक चीजें ध्यान देते हैं। सबसे पहले इसका इंट्रोडक्शन। अगर आपने कभी भी कुछ भी नहीं पढ़ा triangle का, तब भी इस वीडियो को देखने के बाद आपको हर एक चीज समझ में आने वाला है। तो triangle क्या होता है? triangle triangle मतलब तीन एंगल वाला जो बने उसे triangle बोला जाता है, या तीन साइड हो, क्लोज साइड हो, तीन साइड हो लेकिन क्लोज साइड हो। मैंने ए बी और सी एक फिगर लिया जिसमें हमारे पास ये triangle के शेप का है और इसको क्या है, ये क्लोज फिगर है और इसमें तीन साइड है। ठीक है, अगर बोला जाए इसमें साइड कितने, साइड जो है वो कौन कौन से साइड है, तीन साइड है, लेकिन ए बी है, एक ए बी साइड, एक B C side, B C side और कौन सा साइड हो जाएगा, और कौन सा साइड हो जाएगा, ए सी साइड हो जाएगा। और इसके बाद एंगल क्या हो जाएगा, एंगल जो हो जाएगा angle A, angle B and angle क्या हो जाएगा, सी आ जाएगा। और वर्टेक्स की बात करें, वर्टेक्स की बात करें तो यहां से क्या आ जाएगा, एक ए वर्टेक्स है और बी वर्टेक्स है और सी वर्टेक्स है। ठीक है, अब ध्यान से देखना, साइड जो होगा, साइड जो होगा यहां से ए बी, बी सी और सी ए साइड हो गया। और एंगल ए, एंगल ए इस वाले पार्ट को बोलते हैं, एंगल बी इसको बोलेंगे, एंगल सी ए हो जाएगा। और वर्टेक्स जो ये पॉइंट वाला पार्ट होता है इसको वर्टेक्स बोला जाता है। क्या बोला जाता है, वर्टेक्स बोला जाता है। चलिए ये समझ गए। अब triangle के प्रकार कितने होते हैं, triangle के टाइप्स कितने होते हैं वो हम समझ लेते हैं। अब ट्रायंगल्स के टाइप समझते हैं या क्लासिफिकेशन ऑफ triangle बोल देते हैं।
ठीक है, क्लासिफिकेशन ऑफ triangle, इसको हमने दो तरीके से क्लासिफाई करते हैं। एक तो पहला हमने साइड के अकॉर्डिंग, किसके साइड के अकॉर्डिंग देखते हैं, दूसरा क्या होता है एंगल के अकॉर्डिंग। अब ये क्या देखते हैं कि साइड के अकॉर्डिंग किस तरह का triangle होते हैं और एंगल के अकॉर्डिंग कौन से टाइप्स के triangle होते हैं। ठीक है, अगर हमने साइड ले लें, ठीक है, साइड के हिसाब से हम देखने वाले triangle के। अब पहला triangle हमने लिया इक्विलेटरल triangle, इक्विलेटरल triangle, ठीक, इक्विलेटरल triangle हम उसे बोलते हैं जिसके तीनों साइड इक्वल हो, ए बी सी। एक ऐसा triangle है जिसमें तीन साइड इक्वल है, उसको हमने इक्विलेटरल triangle, और तीनों एंगल भी इक्वल होते हैं, ए बी बराबर बी सी बराबर क्या है, सी ए है, या बोल सकते हैं angle A equal to angle B equal to angle C equal to कितना आएगा, सिक्सटी डिग्री आएगा। कितना आएगा, सिक्सटी डिग्री आएगा। और दूसरा इसी में जो आएगा टाइप वो आइसोस्केलेस triangle हो जाएगा। ठीक है, आइसोस्केलेस triangle क्या होते हैं, जिसमें दो साइड इक्वल हो, दो साइड इक्वल हो, ए बी सी मैंने लिया, ए और सी को कोई भी दो साइड को इक्वल कर दीजिए, वो हमारा क्या हो जाएगा, ए बी इक्वल टू किसके है, ए सी के है। और ये जो साइड, इसमें एक साइड नहीं इक्वल हो, बी सी आपका। अगर ऐसा triangle बनता है जिसमें दो साइड इक्वल है, उसको हमने क्या बोलते हैं, आइसोस्केलेस triangle. अगर इसी में एक एंगल नाइंटी डिग्री होता है उसको राइट एंगल आइसोस्केलेस triangle बोला जाता है। ठीक है, तीसरा आ जाते हैं स्केलन triangle. स्केलन triangle हम उसे बोलते हैं जिनमें तीनों साइड अलग अलग हो। क्या हो, तीनों साइड अलग अलग हो। ए बी सी जो बन रहे हैं ये तीनों साइड क्या है, अलग अलग है, तो हम इसको स्केलन triangle बोलते हैं। A B not equal to B C not equal to C A या ए सी। ठीक है, ये हो जाएगा। ये तो हमारे triangle का किसके हिसाब से हमने देखा, साइड के हिसाब से। अब इसी triangle को हमने किसके हिसाब से देखने वाले हैं, इसको देखने वाले हैं हमने जो, ठीक, अब जो अगला देखने वाले हैं, किसके अकॉर्डिंग देखने वाले हैं, एंगल के अकॉर्डिंग। एंगल के अकॉर्डिंग triangle को कैसे हम डिवाइड करेंगे। देखो अगर कहीं पर ऐसा आए, पहला triangle का नाम लिखते हैं acute angle triangle. Acute angle triangle, acute angle triangle का मतलब इसके तीनों एंगल जो हैं, ए बी सी जो एंगल बन रहे हैं वो लेस देन क्या हो, एंगल ए, एंगल बी और एंगल सी, ये तीनों के तीनों लेस देन क्या हो, नाइंटी डिग्री हो। क्या हो, नाइंटी डिग्री। तीनों एंगल क्या हो, नाइंटी डिग्री से कम हो, तो इसको हमने कौन सा एंगल बोलेंगे, एक्यूट एंगल triangle बोलेंगे। दूसरा क्या आ जाएगा, ऐसा कोई triangle जिसमें एक एंगल नाइंटी डिग्री से बड़ा हो, क्या हो, नाइंटी डिग्री से बड़ा हो। एक एंगल अगर नाइंटी डिग्री से बड़ा होगा, मैं ऐसे बना दिया, ठीक है, ये ऐसे triangle है, जो ये वाला एंगल है एक सौ बीस डिग्री अगर मान लिया कि कोई एक एंगल ए बी सी, इसमें क्या हो गया, एंगल बी जो हो गया ग्रेटर देन क्या हो गया, नाइंटी डिग्री हो गया। इसको हमने कौन सा एंगल बोलेंगे, ऑब्ट्यूस एंगल triangle बोलेंगे, ऑब्ट्यूस एंगल triangle, ठीक है। अब तीसरे के बाद इसका तीसरा जो पार्ट है, जो तीसरा टाइप का triangle है एंगल के अकॉर्डिंग, वो राइट एंगल triangle होता है। क्या होता है, राइट एंगल triangle, मतलब एक एंगल किसके बराबर हो, नाइंटी डिग्री के बराबर हो। ये एक एंगल नाइंटी डिग्री, मतलब हमने एंगल बी इक्वल टू किसके आ गया, नाइंटी डिग्री, उसको हमने कौन सा बोलते हैं, राइट राइट एंगल triangle, ठीक है। अब ध्यान से हमने कोशिश करें, जो हमने लिखा triangle को अभी थोड़ा सा ब्रीफली समझा हमने। triangle के साइड क्या होते हैं, एंगल क्या वर्टेक्स होते हैं, triangle को कैसे क्लासिफाई करते हैं एंगल के अकॉर्डिंग और साइड के अकॉर्डिंग। साइड के अकॉर्डिंग तीन तरह के triangle होते हैं और एंगल के अकॉर्डिंग भी तीन तरह के होते हैं। तो जिसमें तीनों साइड बराबर हो उसको इक्विलेटरल triangle बोला जाता है, जिसमें दो साइड बराबर हो, कोई भी दो साइड बराबर हो जाए, हमने जो लिया ए बी और ए सी को बराबर लिया, वो आइसोस्केलेस triangle हो जाते हैं। और जिसमें तीनों साइड अलग अलग होते हैं उसको स्केलन triangle बोला जाता है। फिर इसके बाद आता है एंगल के हिसाब से, जिसमें तीनों angle less than ninety degree हो उसको हमने एक्यूट एंगल triangle बोलते हैं। और जिसमें तीनों एंगल नाइन सॉरी तीनों एंगल नहीं, कोई एक एंगल आपका नाइंटी से बड़ा हो जाए हम उसको ऑब्ट्यूस एंगल बोलते हैं, या कोई एक एंगल नाइंटी के बराबर हो जाए वो राइट एंगल triangle बोला जाता है। चलिए यहां तक हमें अच्छे से आ गया। अब आगे वाला पार्ट में क्या पढ़ने वाले हैं उसको देखते हैं, तो इसको फटाफट नोट कर लीजिए, ठीक है। अब triangle के पढ़ लिए, हम triangle में पढ़ने वाले हैं कि कोरिस्पॉन्डिंग पार्ट क्या होते हैं।
Corresponding part of triangle क्या होता है, इसको समझ, ये समझना बहुत ज्यादा जरूरी है, क्योंकि इसी से आप कॉन्ग्रुएंसी चेक कर सकते हैं, सही से समझ सकते हैं, और दूसरा similarity को भी सही से क्लियरिफाई कर सकते हैं। चलिए ध्यान समझने की कोशिश करते हैं, एक एक चीजों को बहुत ध्यान समझते हैं, ठीक है। अब अगर मैंने पहले तो हमने कोरेस्पॉन्डिंग साइड लिया, कोरेस्पॉन्डिंग क्या लिया, साइड लिया, ठीक है। दो triangle लिए, दो triangle है, एक ये triangle है, एक ये triangle लिया मैंने। अब इसमें मैंने A B C, A B C, इसको मैंने नाम दिया पी क्यू आर, और जो triangle में एंगल बनाए ये थर्टी डिग्री है और इसमें ये थर्टी डिग्री है। कोरेस्पॉन्डिंग साइड का बात हो रहा तो एंगल का भी बाद में बात करते हैं, पहले हम इसको हटाते हैं और कोरेस्पॉन्डिंग साइड का बात करते हैं, ठीक है। अब इसमें देखना, ये हमारा एक लाइन है, यहां पर दो लाइन इसके ऊपर हमने लगाया और इस वाले को हमने क्या लगाया, तीन लाइन लगाया। अब ये लाइन का मतलब क्या होता है सबसे पहले समझ जाते हैं। अगर कहीं पर एक लाइन है तो अगले triangle के एक लाइन वाले के साथ ये बराबर है, बराबर है, क्या है ये ए बी इक्वल किसके है, क्यू आर के इक्वल है। अगर ए सी का पूछा जाए वो किसके बराबर है, पी आर के बराबर है, और यहां बी सी बराबर किसके है, पी क्यू के बराबर है। ये तो समझ में आ गया कि जो लाइन है अगर सिमिलर लाइन दिख रहे हैं तो वो वाला साइड इक्वल है। तो अगर हम देखें कि ये वाला साइड, जो ये वाला साइड है ए बी इक्वल किसके है, क्यू आर के, और यहां से हमने बोले ए सी, ए सी इक्वल किसके है, वो पी आर के है, और बी सी इक्वल किसके है, बी सी इक्वल किसके है, वो पी क्यू के है। जो ये इक्वल हुए ये कैसे पता चला आपको इक्वल हुए, क्योंकि आपने कुछ ना कुछ अनुमान लगाया कि ये वाला इसके तरह दिख रहा है, मतलब एक लाइन है, इसका मतलब ये वाला जितना सेंटीमीटर का होगा उतना सेंटीमीटर के होगा, और ये वाला जितना सेंटीमीटर का होगा उतना सेंटीमीटर के होगा, और ये वाला जितना सेंटीमीटर या मीटर का होगा इतना ये होगा, ठीक है। अब हमने ये अनुमान लगाया, इसी को ये जो आपने देखा कि इसका कोरेस्पॉन्डिंग पार्ट ये था और इसका कोरेस्पॉन्डिंग पार्ट ये वाला था और इसका कोरेस्पॉन्डिंग पार्ट क्या था, ये वाला था, तो इसी को बोलते हैं कोरेस्पॉन्डिंग साइड। ये तो इक्वल था, अगर इक्वल नहीं हो, अब जो इस चैप्टर में पढ़ने वाले हैं हम बेसिकली similarity पढ़ने वाले हैं, similarity में तो इक्वल होता नहीं, सिमिलर है तो ये साइड सेम दिखेगा, इसके प्रोपोर्शनल होता है। प्रोपोर्शनल का मतलब कैसे होता है मैं समझाता हूं, थोड़ा सा आप इधर फोकस करके ध्यान दें तो बहुत अच्छे समझ में आने वाला है, ठीक है। तो एक हमने triangle लिया ये और एक triangle मैंने ये ले लिया, ध्यान समझने की कोशिश करें। ये लिया मैंने चार सेंटीमीटर और ये थ्री सेंटीमीटर है, ये है टू सेंटीमीटर, ठीक। और इधर जो आ जाएगा ए बी सी और यहां पी क्यू आर है। अब ध्यान से देखने की कोशिश करिए आप लोग कि ये triangle में मैंने अपने साइड डिसाइड कर लिया। अगर इसमें similarity के हिसाब से हमें करस्पॉन्डिंग साइड ढूंढना है, यहां पर हमने जो ढूंढने वाले हैं यहां कॉन्ग्रुएंसी के हिसाब से, अभी दोनों में पढ़ेंगे similarity क्या होता है और कॉन्ग्रुएंसी क्या होता है। बट उससे पहले आप ये समझिए करस्पॉन्डिंग साइड क्या होता है, ठीक है। करस्पॉन्डिंग साइड जैसे ये सिमिलर ये दिख रहा था एग्जैक्टली इसके बराबर, तो इसका करस्पॉन्डिंग साइड ये था, इसका करस्पॉन्डिंग साइड ये था, इसका करस्पॉन्डिंग साइड ये था। अब ऐसा फिगर और सिमिलर है लेकिन वो उसका करस्पॉन्डिंग साइड कैसे पता करेंगे। अब ये फोर है, इसको मैंने एट बना लिया, इसको सिक्स बनाया और इसको मैंने फोर सेंटीमीटर लिखा, ठीक है। अब देखना ध्यान से, कहीं ना कहीं ये फोर वाला जो ये फोर का टू टाइम्स यहां हुआ एट हुआ, इसका थ्री टाइम्स यहां पर हुआ और उसका थ्री टाइम दो टाइम्स या जो इसका टू टाइम्स यहां हुआ था, इसका भी टू टाइम्स यहां हुआ था, इसका भी टू टाइम्स यहां हुआ है। मतलब जितना यहां पर उसका डबल यहां पर, जितना इसका डबल यहां पर और इसका डबल यहां पर। अच्छा, इसके थोड़ा सा बदल देते हैं, थोड़ा सा बदलें तो थोड़ा सा बदलने में कुछ ऐसा मैंने कर दे, ऐसा कर दे कि मैंने यहां बदल दिया कि अब इसको मैंने एट सेंटीमीटर लिख दिया, इसको लिख दिया सिक्स सेंटीमीटर लिख दिया और इसको लिख दिया फोर सेंटीमीटर। अब क्या इसके सामने सामने वाला दिख रहा है? बिल्कुल नहीं दिख रहा है। अब अगर इसका डबल देखा जाए तो ये वाला बन गया और इसका डबल क्या है, ये वाला है, और इसका डबल क्या है। अब जो देखो सब में कहीं ना कहीं एक एक चीज कॉमन मिला कि इसका डबल कहीं ना कहीं इधर वाले साइड में दिया हुआ है, तो वही चीज ढूंढना है कि फोर का डबल क्या दिख रहा है, फोर का डबल क्या है, ये जो हो जाएगा ए बी जो प्रोपोर्शनल होगा, ए बी प्रोपोर्शनल होगा, प्रोपोर्शनल का मैं साइन बना दे रहा हूं, ए बी प्रोपोर्शनल होगा, किसके प्रोपोर्शनल होगा, वो होगा क्यू आर के, ठीक है। इसको बोलेंगे ये करस्पॉन्डिंग साइड इसका, ए बी का करस्पॉन्डिंग साइड कौन सा है, ए बी का करस्पॉन्डिंग साइड कौन सा है, वो क्यू आर है। कौन सा करस्पॉन्डिंग साइड हो गया, क्यू आर हो गया। और अगर बी सी का करस्पॉन्डिंग साइड देखा जाए तो कौन सा है, इसका डबल, टू का डबल कौन सा है, फोर है, तो यहां से हो जाएगा बी सी का जो डबल हो जाएगा वो क्या आ जाएगा, वो पी आर आ जाएगा, पी आर आ जाएगा, और बी सी का डबल पी आर आ जाएगा। और अगर देखा जाए ए सी का, ए सी का करस्पॉन्डिंग साइड कौन हो जाएगा, वो पी क्यू आ जाएगा। तो ये हमें पता चला कि अगर कहीं पर ऐसा इक्वल इक्वल दिख रहा है तब तो हम खोज लेंगे बड़ा आसानी से, अगर वो इक्वल नहीं दिख रहा है कहीं ना कहीं प्रोपोर्शनल साइड जैसे बोलते हैं, या हम आगे अभी बात करेंगे प्रोपोर्शनल साइड क्या होता है, similarity क्या होता है, कॉन्ग्रुएंसी क्या होता है, कॉन्ग्रुएंट क्या होता है, सब कुछ बात करने वाले हैं। लेकिन उससे पहले समझना, इसके यहां देखने में एक कॉमन चीज मिला कि इसका डबल यहां कहीं रखा हुआ इधर है, तो हमने डबल वाले के साथ देखा फोर का डबल एट होता है तो इसका करस्पॉन्डिंग साइड ये बन गया, इसका डबल ये होता है, इसका करस्पॉन्डिंग साइड ये, इसका ये हो गया, ये समझ में आ गया। अगर करस्पॉन्डिंग एंगल का बात करा जाए तो ये वाला, अब इसके हिसाब से खोजो, ये लाइन ये बराबर था, इसके सामने कौन सा एंगल बना, ये वाला एंगल बना, ठीक है, समझना ध्यान से। और इस वाले लाइन ये दोनों बराबर थे, इसके सामने कौन सा एंगल बन रहा है, तो आप यहां से बोल सकते हो कि जो एंगल सी, एंगल सी किसके कोरेस्पॉन्डिंग है, एंगल पी के कोरेस्पॉन्डिंग इक्वल है। एक चीज मिल गया। दूसरा ये देखो डबल लाइन, इस पे डबल लाइन के सामने कौन सा एंगल बन रहा है, वो बन रहा है बी, और यहां पर डबल लाइन के सामने कौन सा एंगल बन रहा है, क्यू बन रहा है। तो हम बोल सकते हैं एंगल बी इक्वल है एंगल क्यू के, ठीक है। ऐसे यहां बोल सकते हैं ये तीसरे लाइन के बराबर ये बन रहा है, यहां पर इस तीसरे तीन लाइन जहां पर हमने बनाए थे उसके सामने बन रहा है, आप बोल सकते हो एंगल ए बराबर क्या है, एंगल are के। अब यहां से हमने एंगल, अभी साइड का कोरेस्पॉन्डिंग साइड देखे थे, अब ये क्या हो गए कोरेस्पॉन्डिंग, ये कोरेस्पॉन्डिंग क्या हो गए, एंगल हो गए। और ये तो अभी थे, ये तो कोरेस्पॉन्डिंग साइड थे, क्या थे, कोरेस्पॉन्डिंग साइड थे। अब इसका अगर कोरेस्पॉन्डिंग एंगल ढूंढना है तो बड़ा आसान हुआ, क्या हुआ, बहुत आसान हुआ। कैसे ढूंढेंगे, अब ध्यान देखना, कोरेस्पॉन्डिंग एंगल अगर हमें ढूंढना है तो हम क्या करेंगे, देखो कौन सा साइड किसके कोरेस्पॉन्डिंग है, ये देखो यहां पर देखो A B corresponding Q R है, तो ए बी के सामने कौन सा एंगल बन रहा है, ये वाला एंगल बन रहा है ए बी के सामने, ए बी के सामने। और इसमें फोर का डबल जो क्यू आर था, क्यू आर के सामने कौन सा एंगल बन रहा है, तो आप बोलोगे एंगल सी जो इक्वल होगा एंगल पी के, एंगल पी के बराबर होगा। और दूसरा क्या बात करने वाले, टू के, टू के सिमिलर कौन सा दिख रहा है, ये दिख रहा है, इसके तरह दिख रहा है, तो ये टू के सामने कौन सा एंगल बन रहा है, ये वाला एंगल बन रहा है। और इसके फोर के सामने कौन सा एंगल बन रहा है, हम बोल सकते हैं एंगल ए, एंगल ए जो इक्वल होगा एंगल क्यू के बराबर होगा। अब बचा रह गया कौन सा, बी वाला, और यहां पर बचा रह गया कौन सा, कौन सा बचा रह गया, तो एंगल बी, बी इक्वल हो जाएगा एंगल are के। इसको हम क्या बोलते हैं, कोरेस्पॉन्डिंग एंगल। जब ऐसा हो, सिमिलर फिगर हो, तब ऐसा हम करते हैं। तो हमने दोनों चीजों को बहुत अच्छे से समझा। अब आगे बात करने वाले हैं, ये तो चैप्टर का ही जान है, अगर ये चीजें नहीं समझ में आ रही है तो फिर से देखो इसको, दोबारा रिपीट करो क्या बात करने वाले हैं, ठीक है। चलो अब आगे पढ़ते हैं कि पढ़ते हैं कि कॉन्ग्रुएंसी या कॉन्ग्रुएंट क्या होता है। अगर ये नहीं आता रहेगा तो triangle का चैप्टर में आना ही मुश्किल हो जाएगा आपका, क्योंकि सारे चैप्टर में कॉन्ग्रुएंसी, कॉन्ग्रुएंट या similarity पढ़ा गया है। तो कॉन्ग्रुएंसी पहले पढ़ते हैं, फिर similarity पढ़ते हैं, ठीक है। ठीक, Congruent of two figure. ठीक है, हम क्या पढ़ने वाले हैं, कहीं पर दो फिगर कॉन्ग्रुएंट है, दो फिगर कॉन्ग्रुएंट है, तो अब हम उसके बारे में क्या सोचते हैं, क्या मतलब है, कैसे समझ पाएंगे हम ये दोनों फिगर कॉन्ग्रुएंट है। अब कॉन्ग्रुएंट कहीं पर दो फिगर है, इसका मतलब समझ जाना है कि उसका शेप और साइज क्या है, इक्वल है। शेप और साइज क्या है, इक्वल है, मतलब वो बिल्कुल शेप और साइज में इक्वल दिख रहे हैं। अगर एक रुपए का कॉइन लिए तो देखो एक रुपए का कॉइन पुराना और नया बहुत सारे देखे होंगे आपने, वो नया वाला कॉइन का अगर सिक्का लेते हो जो लेटेस्ट आया हुआ, वो दोनों आपको कॉन्ग्रुएंट बोल सकते हो। लेकिन अगर पुराना में हमने बात करें, पुराना बड़ा होता है और नया वाला छोटा है, तो ये दोनों कॉन्ग्रुएंट नहीं होंगे, ये वाला कॉन्ग्रुएंट हो जाएगा। कॉन्ग्रुएंट होने के लिए शेप और साइज भी मैटर करता है। यहां पर देखो शेप तो सेम था लेकिन साइज नहीं सेम था, इसीलिए कॉन्ग्रुएंट नहीं हुआ है। तो अब बात करते हैं, अगर शेप और साइज बराबर मिल गए तो हम उसको क्या बोलते हैं, कॉन्ग्रुएंट बोलते हैं। लेकिन हमें यहां क्या पढ़ना है कि triangle के बारे में पढ़ना है। तो चलिए हम ये तो समझ लिए, अब पढ़ते हैं कि कॉन्ग्रुएंट कॉन्ग्रुएंट ऑफ triangle. कोई भी दो शेप बराबर हो तो हम क्या बोलते हैं, वो शेप और साइज इक्वल हो तो उसे कॉन्ग्रुएंट बोला जाता है। अब मैंने यहां से एक triangle लिया, लिख दिया ऐसे triangle ए बी सी, ये कॉन्ग्रुएंट है। कॉन्ग्रुएंट का साइन ये होता है triangle पी क्यू आर के कॉन्ग्रुएंट है। किसके कॉन्ग्रुएंट है, triangle A B C congruent किसके है, पी क्यू आर के कॉन्ग्रुएंट है। अगर ए बी सी कॉन्ग्रुएंट है तो इसका मतलब समझना ध्यान से, ये दो triangle थे, ये triangle एक है और एक triangle हमारे पास ये है, और इन triangle में अगर देखा जाए तो ये triangle था ए बी सी triangle और ये कौन सा था, ये पी क्यू आर triangle है, ये पी क्यू आर triangle है। तो ये triangle दोनों पहले से क्या है, सिमिलर है, सॉरी सिमिलर नहीं कॉन्ग्रुएंट है। क्या है ये, कॉन्ग्रुएंट है। कॉन्ग्रुएंट और सिमिलर में दोनों में बड़ा फर्क होता है, समझना ध्यान से, हम एक एक चीजों को बहुत ही एक्सप्लेन करके चल रहे हैं आपके साथ, ठीक है। अब अगर ये दो triangle कॉन्ग्रुएंट है तो यहां से दो चीजें बात पता चलने वाले कि इनके कॉरेस्पॉन्डिंग साइड इक्वल होंगे, कॉरेस्पॉन्डिंग साइड इक्वल होंगे। अब आपको कॉरेस्पॉन्डिंग साइड कैसे पता चलेगा और इनके कॉरेस्पॉन्डिंग एंगल भी इक्वल होंगे। आपको जो नामकरण करा रहा है triangle ए बी सी या पी क्यू आर, तो यहां से आप समझ सकते हैं ए बी जो है ये स्टार्टिंग का ए बी वो बराबर किस, ये ए बी इक्वल किसके है, ए बी जो इक्वल है वो पी क्यू के इक्वल है, किसके, पी क्यू के इक्वल है। और बी सी जो इक्वल है, ये बी सी जो इक्वल है वो किसके इक्वल है, क्यू आर के इक्वल है, किसके इक्वल है, बी सी, बी सी जो इक्वल है वो क्यू आर के इक्वल है। आगे जो बचा एसी, एसी जो इक्वल है पी आर के, एसी जो इक्वल है वो किसके है, पी आर के। तो इसको हम क्या बोलते हैं, कोरेस्पॉन्डिंग साइड। अभी इसी से पहले जस्ट पढ़ के आए कि कोरेस्पॉन्डिंग साइड क्या होता है, ये कोरेस्पॉन्डिंग साइड हो गया, Corresponding side. अब ध्यान से देखना, ये जो लिखा हुआ है उसी के हिसाब से आप ये भी समझ सकते हैं। इसका मतलब मैं बोला था ये वाला साइड इसके बराबर है, उसके हिसाब से देखो ये वाला साइड इसके बराबर है, ये वाला साइड इसके बराबर है, और ये वाला साइड, ये वाला साइड क्या है, इसके बराबर है। ये हमने देखा कि ये जो कॉन्ग्रुएंट दिया हुआ था, अगर इससे हमने एंगल की बात करें तो एंगल ये जो इक्वल होगा एंगल पी के, एंगल ए इक्वल होगा एंगल पी के हो जाएगा, और एंगल बी जो इक्वल होगा, एंगल बी जो इक्वल होगा वो एंगल क्यू के इक्वल हो जाएगा, और एंगल सी जो इक्वल होगा, एंगल सी जो इक्वल होगा एंगल are के इक्वल हो जाएगा। इसको हम क्या बोलेंगे, कोरेस्पॉन्डिंग, कोरेस्पॉन्डिंग एंगल हो गया। क्या हो गया, कोरेस्पॉन्डिंग एंगल हो गया। अब कोरेस्पॉन्डिंग साइड और कोरेस्पॉन्डिंग एंगल तभी इक्वल हो सकते हैं जब दो triangle क्या हो, कॉन्ग्रुएंट हो। अब ये तो समझ में आ गया। अब थोड़ा सा पढ़ लेते हैं कॉन्ग्रुएंसी क्राइटेरिया पढ़ लेते हैं हमने। कॉन्ग्रुएंसी क्राइटेरिया, ठीक है। कॉन्ग्रुएंसी क्राइटेरिया क्या होता है, जब हम दो triangle को कॉन्ग्रुएंट करने की कोशिश करते हैं उसके लिए हमें किसकी जरूरत पड़ता है, कॉन्ग्रुएंसी क्राइटेरिया की जरूरत पड़ता है। और कॉन्ग्रुएंसी क्राइटेरिया कितने टाइप के होते हैं उनको हम पढ़ लेते हैं फटाफट। वो जो होते हैं आपके कॉन्ग्रुएंसी क्राइटेरिया वो होते हैं पांच। सबसे पहला होता है साइड साइड साइड, जिसके हमने एस एस बोलते हैं। दूसरा क्या होता है, साइड एंगल साइड होता है। तीसरा क्या होता है, तीसरा जो होता है वो आपका होता है एंगल साइड एंगल होता है। और चौथा जो होता है वो एंगल एंगल साइड होता है। और पांचवा जो होता है वो आर एच एस होता है, राइट हाइपोटेनियस साइड होता है। ये पांच तरीके से हम क्या करते हैं, किसी दो triangle को हम कॉन्ग्रुएंट करने की कोशिश करते हैं। अब इनमें से जो भी रूल लगता है उससे हम क्या करते हैं, किसी भी triangle को कॉन्ग्रुएंट करते हैं। अब थोड़ा सा इन पे हल्का हल्का ब्रीफली हम समझते जाते हैं। कहीं पर भी दो triangle को साइड साइड से करना है तो इसमें क्या होता है कि अगर इसके तीन साइड कॉरेस्पॉन्डिंग साइड बराबर मिल जाए, कॉरेस्पॉन्डिंग साइड बराबर मिल जाए तो हम बोलते हैं ये तीनों साइड, मतलब इस triangle के तीन साइड इस triangle के तीन साइड के बराबर मिल जाए, तब हम क्या बोलते हैं, ये दोनों triangle क्या हो गया, कॉन्ग्रुएंट हो गया। कैसे, साइड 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 रूल से। अगर इसमें क्या हो, कहीं पर दो साइड मिले, दो साइड मिले, दो साइड मिले, मैं वैसे थोड़ा सा इसको हटा देता हूं, यहां से आपको दिखेगा नहीं, थोड़ा और बड़ा फिगर बनाता हूं, ठीक है। ऐसे दो साइड मिले आपको, हम इस रूल को समझते हैं। एक साइड ये मिल गया इसके बराबर, और ये वाला साइड इसके बराबर मिल जाए, और ये वाला एंगल इसके बराबर मिल जाए, तो किससे बोलेंगे, साइड एंगल साइड से क्या हो गया, कॉन्ग्रुएंट हो गया। क्या हो जाएगा, साइड एंगल साइड से क्या हो जाएगा, कॉन्ग्रुएंट हो जाएगा। अब आगे बात करते हैं, ठीक है, एंगल साइड एंगल से अगर कहीं पर एक एंगल इसके बराबर आ जाए और ये वाला एंगल इसके बराबर आ जाए और ये वाला साइड आ जाए बराबर, तो देखो क्या हो रहा है, एक एंगल इस एंगल के बराबर हुआ, एक साइड इसके बराबर हुआ, एक अगला एंगल फिर बराबर हो गया, तो हम बोलेंगे एंगल साइड एंगल क्राइटेरिया से ये दोनों triangle क्या हो गए, कॉन्ग्रुएंट हो गए। अब आते हैं अगले वाले क्राइटेरिया की बात कर लेते हैं। हमने अगला वाला क्राइटेरिया में क्या दिया हुआ, एंगल एंगल साइड, क्या दिया हुआ, एंगल एंगल साइड, मतलब एक एंगल इस एंगल के बराबर हो जाए, ये वाला एंगल इसके बराबर हो जाए और ये वाला साइड इसके बराबर हो जाए, तो एंगल एंगल साइड से, एंगल एंगल साइड से क्या हुआ, ये दोनों triangle क्या हो गए, कॉन्ग्रुएंट हो गए। अब आर एच एस की बात कर लेते हैं थोड़ा सा। अब आर एच एस के लिए क्या होना चाहिए, आपको नब्बे डिग्री चाहिए चाहिए। ये नब्बे डिग्री ध्यान से देखो, ये नब्बे डिग्री है और ये नब्बे डिग्री है। अगर ये नब्बे डिग्री मिल गया और उसके सामने वाला एक साइड भी बराबर मिलना चाहिए साइड, इसके बाद दो दो इसमें कंडीशन फुलफिल हो गया, एक राइट एंगल मिलना चाहिए, दूसरा एच, एच मतलब नब्बे डिग्री सामने वाला साइड बराबर मिलना चाहिए। अब तीसरा कंडीशन आप इसको बराबर करना चाहिए तो इसको कर लो, अगर या तो इसको बराबर करना है तो इसको बराबर कर लो। तो हम बोलेंगे राइट are हो गया राइट एंगल, एच हाइपोटेनियस, इसके बाद साइड, आर एच एस से क्या हो गया, दोनों triangle कॉन्ग्रुएंट हो गए। कॉन्ग्रुएंट होते ही हम फिर ये सारी प्रॉपर्टी एक्टिव हो जाएगा इनका, कि सारे कॉरेस्पॉन्डिंग साइड बराबर होते हैं, सारे कॉरेस्पॉन्डिंग एंगल बराबर होता है। I hope अभी तक हमने जो पढ़ा वो बहुत अच्छे से आपको समझ में आया होगा। <coughs> अगर आपको बहुत अच्छे समझ में आया तो एक कमेंट जरूर करें कि यहां तक तो हमें समझ में आ गया, अब आगे वाला मेरी जिम्मेदारी आपको बहुत अच्छे समझाने की है। तो चलते हैं आगे, अब पढ़ते हैं similarity या सिमिलर फिगर के बारे में बात करते हैं, ठीक है। तो इसको फटाफट नोट कर लीजिए। चलो उससे पहले हम थोड़ा सिमिलर फिगर के बारे में भी हम कॉन्सेप्ट जानते हैं, ठीक है। कॉन्ग्रुएंट तो हमने पढ़ लिया, सिमिलर क्या होते हैं उनके बारे में पढ़ते हैं हमने। सिमिलर फिगर क्या होते हैं, ठीक है। सिमिलर फिगर का मतलब यह है कि उसका शेप एकदम एग्जैक्टली उसकी तरह दिखता हो, साइज कैसा भी उससे मैटर नहीं करता उस पर। तो अगर कहीं पर अगर हमने बात करें कि एक सर्कल देख लो, जितने भी सर्कल हैं, ये सर्कल हैं, ये वाला सर्कल देख लीजिए, ये दोनों का शेप तो सेम दिख रहा है, सर्कल की तरह है, तो हम इनको क्या बोल सकते हैं, सिमिलर बोल सकते हैं। अगर मैंने कोई ऐसा लिया जो एकदम बिल्कुल सेम दिख रहा है लेकिन छोटा बड़ा है, तो बिल्कुल कोई दिक्कत नहीं, वो सिमिलर है, हम बोल सकते हैं। आपने बोलते हो कि ऐसे आप इसके सिमिलर दिख रहे हो, इनके जैसा दिख रहा है, इनके जैसा आपने कॉपी करा है, तो ऐसे चीजों में क्या होता है, कहीं ना कहीं उनके जैसा दिख रहा होता है तब आप बोलते हो, ठीक है। अगर मैंने यहां पर एक triangle लिया, triangle और एक triangle यहां पर लिया, तो ये दोनों triangle कैसे हैं, ये सिमिलर दिख रहे हैं। कैसे दिख रहे हैं? अगर सिमिलर दिख रहे हैं मतलब ये इक्विलेटरल triangle है, ये इक्विलेटरल triangle, लेकिन एक छोटा है, ये क्या है, ये एक बड़ा है, इसमें भी तीनों साइड इक्वल है, इसमें भी तीनों साइड इक्वल है, मतलब ये एक छोटा एक बड़ा है, तो सिमिलर फिगर है। अब सिमिलर फिगर से समझ में आया कहीं पर शेप सेम हो, साइज मैटर नहीं करता हमारा। तो इसके लिए हमने क्या बोलेंगे, इसके लिए बोलेंगे केवल केवल क्या होना चाहिए, शेप सेम होना चाहिए, तब हम बोल सकते हैं कि ये फिगर क्या है, सिमिलर है। क्या बोल सकते हैं, सिमिलर है। अब ये दोनों कंडीशन में हमने अप्लाई कर लिया, देखो यहां ध्यान से, ये भी है और ये भी है, ठीक है। ये दोनों में कैसे हुआ, अगर ऐसा कुछ ले लेते हैं कि हमने एक triangle ले लिया, एक triangle ले लिया और एक सर्कल ले लिया, तो ये दोनों शेप ही सेम नहीं हुआ, एक triangle शेप में, एक किसमें है, सर्कल के शेप में है, इसलिए दोनों का शेप सेम नहीं हुआ, इसका मतलब ये नॉन सिमिलर होंगे, ठीक है, ये सिमिलर नहीं हो सकते हैं। अब आगे हम बात करते हैं, थोड़े से कुछ फिगर आगे देखते हैं और उसको समझते हैं कि वो सिमिलर है या नहीं है। हम्म देखिए समझिए इसको, अब देख के बताइए कि इसमें कौन सा फिगर सिमिलर दिख रहा है। देखो ये सारे फिगर सिमिलर बनाए गए इसमें एग्जांपल, ये सर्कल है, ये भी सर्कल है, ये सर्कल सिमिलर क्यों दिख रहा है, क्योंकि ये तीनों का शेप एक ही जैसा है, शेप सेम है, इसलिए हमने क्या बोलेंगे, ये सिमिलर फिगर है। आगे अगर हम बात करें, ये जो triangle दिख रहे हैं, ये triangle के भी सारे शेप सेम है, ये सारे triangle के शेप सेम है, इसलिए हमने क्या बोलेंगे, सिमिलर है। आगे देखो स्क्वायर दिया हुआ है, स्क्वायर के सारे शेप क्या है, सेम है, तो इसको हमने क्या बोलेंगे, ये सिमिलर फिगर है। और कहीं ना कहीं ये साइड भी देखो ऐसे इसी की तरह आपका दिख रहा है, तो इसको भी हमने क्या, ट्रेपीजियम की तरह दिख रहा है, तो ये भी क्या हो जाएगा, सिमिलर फिगर हो जाएगा। अब ये समझ में आ गया, कहीं पर भी शेप सेम मिल गया और साइज मैटर नहीं करता है, तो हम क्या बोलेंगे उसको, सिमिलर फिगर बोलेंगे। चलिए बहुत बढ़िया, अब यहां तक तो समझ में आ गया, हमें बहुत अच्छे से समझ में आया। अब आगे क्या सिमिलर फिगर का हमें पहचानने का तरीका यही होता है कि बस शेप देखा और बता दिया सिमिलर हो गया? बिल्कुल नहीं। अब इसके लिए भी हम मैथमेटिकली भी समझते हैं और उसको समझते हैं कि उसका कंडीशन क्या होता है सिमिलर को चेक करने का। या आप कभी कभी अभी आगे एग्जांपल भी हम एक आध दो डिस्कस करेंगे कि सिमिलर दिख रहा था लेकिन वो सिमिलर था नहीं, वो रीजन क्या था, कैसे था, वो सब कुछ डिस्कस करने वाले। चलते हैं आगे के टॉपिक।
ठीक है, अब देखो ये चीज हमें जरूरत पड़ने वाली है कि कहीं पर भी दो ऐसे पॉलीगन है जिनके सेम नंबर ऑफ साइड्स हैं, क्या है, दो पॉलीगन है वो सेम नंबर ऑफ साइड्स है, उनके लिए सिमिलर का क्या कंडीशन बनाया गया है, सिमिलर के कंडीशन बनाए गए हैं। अब देखो ये वर्ड तो आपने पहचाना पहचाना सा लग रहा होगा, क्यों? क्योंकि अभी मैंने हम डिस्कस करके आए कि कोरेस्पॉन्डिंग एंगल और corresponding side are in the same ratio. यहां पर बात क्या हो रहा है कि बोल रहे हैं कि कोई पॉलीगन है, कोई भी दो पॉलीगन है, लेकिन वो सेम नंबर ऑफ साइड में है, सेम नंबर ऑफ साइड में। अगर वो triangle है तो triangle के साथ ही आप similarity दिखा सकते हैं, क्वाड्रिलेटरल है तो क्वाड्रिलेटरल के साथ दिखा सकते हैं, पेंटागन है तो पेंटागन के साथ दिखा सकते हैं, हेक्सागन है तो हेक्सागन के साथ दिखा सकते हैं। मतलब जितने भी triangle में तीन साइड होते हैं तो अगले तीन साइड वाले के साथ, क्वाड्रिलेटरल में चार साइड होते हैं चार साइड के साथ, पेंटागन में पांच साइड होते हैं पांच साइड के साथ, ऐसे करके हमने दिखा सकते हैं। चलो ये तो बहुत अच्छे से समझ में आ गया आपको, बहुत बढ़िया है। अब इसको हम थोड़ा सा लॉजिकली समझते हैं, एक फिगर बनाते हैं और उससे समझते हैं और बहुत मस्त आएगा समझ में आपको। ठीक है, देखो मैंने एक फिगर बनाया ए बी सी डी, और यहां पर एक फिगर बना लिया मैंने। या फिगर कैसा भी है, थोड़ा सा नहीं दिख रहा है सेम, वैसे मैं सेम करने के लिए इसको जरूरत पड़ेगा, इसको आगे कर लेते हैं, इसको ऐसे करते हैं और यहां से हमने ऐसे कर देते हैं, थोड़ा बहुत सिमिलर दिख रहा है। ठीक है, डी ई एफ जी करते हैं इसको, पी क्यू आर एस। अब समझने की कोशिश करिएगा आप, बहुत ध्यान समझिएगा। ठीक है, चलो एग्जाम्पल के साथ समझाता हूं, ज्यादा अच्छा समझ में आया। ठीक है, एग्जाम्पल के साथ समझाएंगे तो ज्यादा अच्छे समझ में आएगा। इसको मैंने बना लिया सिक्स सेंटीमीटर और ये आ जाएगा एट सेंटीमीटर, एट सेंटीमीटर हो जाएगा और ये बन जाएगा टेन सेंटीमीटर। ठीक है, ये आ गया थर्टी डिग्री, ये एंगल जो दिया गया चलो सिक्सटी डिग्री मान लिया, ये जो है वन ट्वेंटी डिग्री है, ऐसे बना रहे हैं बस रफली। ये आ जाएगा आपका, ये नाइन्टी है और ये वाला भी नाइन्टी ले लिया मैंने, तो इसी हिसाब से ये भी हो जाएगा कितना, सिक्सटी डिग्री हो जाएगा और वन ट्वेंटी हो जाएगा। और अगर ये नाइन्टी दिख रहा है तो ये वाला नाइन्टी हमने बना लिया, ठीक है। अब ये जो मैंने फिगर बनाया इससे आपको सब कुछ चीजें एक एक लाइन बाय लाइन अच्छे से कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएगा, ठीक है। अब समझने की कोशिश करिए आप। पहला चीज क्या बोला गया, their corresponding angles are equal. ये बोलना है कि दो पॉलीगन अगर वो सिमिलर हो सकते हैं तो उनका पहला कंडीशन लाई करना चाहिए। वो पहला कंडीशन क्या है, उनके कॉरेस्पॉन्डिंग एंगल्स इक्वल होने चाहिए। अब कॉरेस्पॉन्डिंग एंगल क्या होते हैं, ये एंगल देखो, ये वाला एंगल ध्यान से देखना, एंगल ए इक्वल किसके दिख रहा है उसमें, एंगल पी के बराबर दिख रहा है, और एंगल बी किसके दिख रहा है बराबर, एंगल बी जो बराबर दिख रहा है एंगल क्यू के बराबर दिख रहा है, और एंगल सी बराबर किसके दिख रहा है, एंगल are के बराबर दिख रहा है, और एंगल सी के बाद एंगल डी जो बराबर दिख रहा है एंगल एस के बराबर दिख रहा है। ये कौन से एंगल हैं, इसी को बोलते हैं हमने कॉरेस्पॉन्डिंग एंगल, ठीक है। अब दूसरा बात करें हमने तो अब आगे वाला जो बहुत इंपॉर्टेंट उससे ज्यादा है, ये बोलना है कि their corresponding side are in the same ratio. Same ratio या प्रोपोर्शन दोनों का मतलब सेम है। प्रोपोर्शन का मतलब क्या होता है कि अगर इस साइड को मैंने दो गुना करा तो अगली सारी साइड भी दो गुना हो जाएंगे, तो इसका मतलब इस साइड के हिसाब से अगली सारी साइड चल रही है। प्रोपोर्शन, अगर मैंने अपने बाइक के स्पीड को बीस गुना बढ़ा दिया तो मेरा डिस्टेंस भी बीस गुना कम हो जाएगा, तो कहीं ना कहीं वो प्रोपोर्शनल तो हो रहा है, वैसे इसमें भी चल रहा है। तो इसको हम बोलते हैं कि अगर इसके हिसाब से जो अगली साइड जितना टाइम इंक्रीज कर रही है या डिक्रीज कर रही है उतना ही टाइम सारे साइड भी इंक्रीज या डिक्रीज कर जाएगी, तो उसको कॉरेस्पॉन्डिंग साइड के बोलते हैं कि प्रोपोर्शनल में। प्रोपोर्शनल का मतलब अगर इन दोनों साइड का रेशियो निकालोगे तो सेम आएगा। अब हम ए बी निकालते हैं, देखो ए बी अपॉन में ये पी एस निकालते हैं, ए बी अपॉन में पी एस निकालते हैं, तो ए बी कितना है टू और पी एस कितना है फोर सेंटीमीटर, इसको कैंसिल करोगे तो कितना आ जाएगा वन बाई टू। एक तो ये मिल गया। दूसरा अगर हमने आते हैं कि बी सी अपॉन में, यहां गलत लिख दिया, ए बी की वैल्यू टू नहीं है, वो ए डी की वैल्यू टू है, ए डी है टू, हम्म ए डी की वैल्यू टू। अगर ए डी के बाद हमने आते हैं A B, A B upon में ए बी अपॉन में ए बी की वैल्यू पी क्यू आ जाएगा, पी क्यू ए बी की वैल्यू है फाइव और पी क्यू वैल्यू टेन, इसको कैंसिल करोगे तो ये भी वन बाई टू आएगा। अगला देखिए ध्यान से कि अगला साइड क्या है, बी सी है, बी सी और ये कितना दिया हुआ Q R, अगर बी सी की वैल्यू है फोर तो क्यू आर की वैल्यू है एट, इसको भी कैंसिल करोगे तो कितना आएगा, वन बाई टू आएगा, ठीक। अब अगर देखें आगे सी डी अपॉन में, सी डी अपॉन में क्या हुआ, सी डी अपॉन में S R, C D upon में एस आर आ गया, तो उसको हम क्या करेंगे, सी डी की वैल्यू सिक्स, एक मिनट, सी डी की वैल्यू थ्री सेंटीमीटर है, थ्री सेंटीमीटर है और इसकी वैल्यू सिक्स सेंटीमीटर है, इसको कैंसिल करोगे तो कितना आएगा, वन बाई टू आएगा। अब यहां से ये देखा जो लिखा गया था कि there corresponding, देखो ये साइड इसके कोरस्पॉन्डिंग था, ये वाला साइड इसके कोरस्पॉन्डिंग था, ये वाला साइड इसके कोरस्पॉन्डिंग, ये वाला साइड इसके कोरस्पॉन्डिंग। ये ऐसा जरूरी नहीं कि इसके आमने सामने, ये वाला सामने आमने सामने दिख रहे हैं, ऐसा नहीं होगा। कभी ये वाला साइड इधर भी हो सकता है, कभी ये वाला साइड इधर भी हो सकता है, कहीं पर भी जा सकता है। तो इसका मतलब यहां से जो हमने देखा कोरस्पॉन्डिंग साइड, ये तो हमें पता चला है, और इनके रेशियो निकालें तो वो भी इक्वल मिल गया। वही तो बोला गया यहाँ पर, आप यही बोल सकते हो कि जो इनके रेशियो आए थे, जो रेशियो आए थे A B A B upon में पी क्यू इक्वल था किसके, बी सी अपॉन में Q R, Q R equal किसके था, सी डी अपॉन में सी डी अपॉन में एस आर इक्वल किसके था, ए डी अपॉन में डी एस, पी एस के, किसके था, पी एस के, पी एस, डी एस नहीं पी एस। तो ये सब इक्वल थे। इन्हीं को बोला जाता है कि जब कोई भी पॉलीगन के कॉरेस्पॉन्डिंग साइड का रेशियो सेम आ जाए और उसके कॉरेस्पॉन्डिंग एंगल इक्वल हो जाए, दोनों कंडीशन लाई कर जाते हैं, तब हम इनको बोलेंगे क्या, ये जो दोनों फिगर हैं वो सिमिलर हो गए। लो ये भी कॉन्सेप्ट मजा आ गया पढ़ के। अब आगे हम समझते हैं कि कुछ फिगर दिए गए, उन फिगर से समझते हैं कि वो आपका सिमिलर बना रहे हैं या नहीं बना रहे हैं। तो चलो फटाफट इसको नोट करिए और हम अगले कॉन्सेप्ट की तरफ आते हैं। ठीक है, देखो ये एन सी ई आर टी में दिया हुआ सारा चीजें, तो मैंने इसीलिए लिया कि आपका कॉन्सेप्ट अच्छे से क्लियर कर पाऊं, इसलिए इसका जरूरत पड़ा मुझे। तो ठीक है, समझने की कोशिश करिए। अब यहां देखिए कि हमें ये दोनों लिखा हुआ है कि आपको चेक करो, इसमें हमें चेक करना है कि दोनों क्या है, सिमिलर है या नहीं। सिमिलर होने के लिए इनके करस्पॉन्डिंग एंगल इक्वल होने चाहिए। तो हमें देखिए एंगल वन, एंगल वन किसके बराबर है, एंगल वन किसके बराबर है बताइए फटाफट। एंगल सॉरी एंगल ए बराबर जो है एंगल पी के बराबर है, और एंगल बी बराबर किसके है, एंगल बी बराबर है क्यू के बराबर, एंगल बी जो बराबर है एंगल क्यू के बराबर है, और एंगल सी, एंगल सी बराबर किसके है, एंगल are के, और एंगल डी बराबर जो आ जाएगा वो एस के बराबर। इसका मतलब हम बोल सकते हैं इनके कॉरेस्पॉन्डिंग एंगल, एक कंडीशन तो मिल गया जो उसमें हमें बताया गया था कहीं पर दो फिगर सिमिलर होते हैं उसके कॉरेस्पॉन्डिंग एंगल बराबर होते हैं और उनके कॉरेस्पॉन्डिंग साइड के रेशियो सेम होते हैं। तो यहां पर हमने कॉरेस्पॉन्डिंग एंगल तो खोज लिया, ठीक है, अब इनके कोरेस्पॉन्डिंग साइड का रेशियो निकालते हैं। इसका मतलब ध्यान से देखने को, A B one point five, देखो इसका डबल यहां पर रखा हुआ थ्री, इसका डबल यहां पर रखा हुआ और टू पॉइंट फोर का डबल यहां रखा हुआ, लेकिन टू पॉइंट इसका डबल यहां पर रखा हुआ, ठीक है, इसका डबल यहां पर रखा हुआ। तो चलिए हमने क्या निकालते हैं, ए बी अपॉन में ए बी अपॉन में पी क्यू लेते हैं, तो वन पॉइंट फाइव को डिवाइड करेंगे किसके, थ्री पॉइंट जीरो से। इसको अगर कैंसिल करोगे तो कितना आएगा, वन बाई टू आएगा। फिर इसके बाद अगर हम चेक करें बी सी बी सी अपॉन में बी सी अपॉन में क्यू आर, ये आ जाएगा टू पॉइंट फाइव, नीचे फाइव, इसको कैंसिल करोगे तो ये भी आएगा वन बाई टू आ जाएगा। ठीक है, अगला देखते हैं सी डी अपॉन में सी डी अपॉन में आर एस, सी डी की वैल्यू है two point four, R S की वैल्यू कितना दिया हुआ है फोर पॉइंट एट, इसको अगर कैंसिल करोगे तो कितना आ जाएगा वन बाई टू आ जाएगा। ठीक है, और A D A D upon में पी एस देखते हैं, ए डी अपॉन में पी एस देखते हैं, टू पॉइंट वन अपॉन में कितना दिया हुआ फोर पॉइंट टू, इसको भी कैंसिल करोगे तो आएगा वन बाई टू। अच्छा, इनके करस्पॉन्डिंग साइड के रेशियो भी इक्वल आ गए, क्या आ गए हमें, इनके करस्पॉन्डिंग साइड के रेशियो भी आ गए। इसका मतलब ये बोल सकते हैं कि ए बी अपॉन में पी क्यू इक्वल इक्वल जो हो गया बी सी अपॉन में बी सी अपॉन में क्यू आर इक्वल जो हो गया सी डी अपॉन में आर एस और इक्वल किसके हो गया ए डी अपॉन में पी एस के। ठीक है, ये अगर इनके करस्पॉन्डिंग साइड के रेशियो इक्वल हो गए और इनके करस्पॉन्डिंग एंगल इक्वल हो गए तो हम बोल सकते हैं ये दोनों दोनों फिगर बन रहे थे वो क्या हो रहे हैं, सिमिलर फिगर है। कैसे फिगर है, ये सिमिलर फिगर है, ये सिमिलर फिगर है। कैसे फिगर है, ये सिमिलर, मतलब ये वाला क्वाड्रिलेटरल इसके क्या है, सिमिलर है। ठीक है, तो चलो ये क्वेश्चन तो आ गया, अगला भी कोई है क्या, उसको भी देखते हैं फटाफट, इसको भी नोट करिए। ठीक है, अगला दिया हुआ, अब इसमें चेक करिए, ये दिया हुआ आपका क्या है, स्क्वायर है, स्क्वायर है, सारी साइड बराबर है, ये भी सारी साइड बराबर है, लेकिन इसके एंगल आपका नब्बे डिग्री नहीं दिख रहे हैं, इसलिए हम बोल सकते हैं रोम्बस होगा। ये क्या है, इधर स्क्वायर है, इधर स्क्वायर है, स्क्वायर बन रहा है और इधर क्या बना रहा है, ये रोम्बस बना रहा है। ठीक है, अब देखो ध्यान से, इनके साइड का अगर रेशियो निकालोगे तो हर जगह देखते हैं, हमने रेशियो निकालते हैं फटाफट। ठीक है, ए बी अपॉन में पी क्यू ये आ जाएगा टू पॉइंट वन अपॉन में फोर पॉइंट टू, इसको अगर डिवाइड करोगे तो वन बाई टू आएगा। अच्छा, बाकी सबका भी सेम इसी तरह करने वाला है, तो उसका भी टू पॉइंट वन को अगर फोर पॉइंट टू से डिवाइड करोगे तो सबका इसी के बराबर आएगा। तो हम बोल सकते हैं बीसी अपॉन में जो क्यू आर आने वाला है वो भी वन अपॉन में टू के बराबर आएगा, और जो सी डी अपॉन में पी एस आने वाला है वो भी किसके बराबर आएगा, और डी ए बराबर डी ए अपॉन में जो एस पी आने वाला है वो भी किसके बराबर। तो यहां से एक चीज तो मिल गया, इनके करस्पॉन्डिंग साइड के रेशियो क्या है, their corresponding side ratio are same, या मैं बोल सकता ये जो करस्पॉन्डिंग साइड के रेशियो है वो प्रोपोर्शन, मतलब ये करस्पॉन्डिंग साइड जो प्रोपोर्शन में। अच्छा, इसके एंगल की बात अगर हम करें, एंगल की बात करें हमने, एंगल क्या देख रहे हो, एंगल ए किसके बराबर है, नाइंटी डिग्री के बराबर है, लेकिन एंगल पी ही नहीं पता हमें कि वो किसके बराबर और not equal to ninety के है, तो ये तो करस्पॉन्डिंग। ऐसे अब सारे एंगल का भी वही हाल होगा, यहां पर क्या होने वाला, एंगल क्यू भी नहीं, तो ऐसे हम बोल सकते हैं इनके corresponding angle are not equal. तो आप ये दोनों जो दोनों फिगर दिए गए थे वो not similar है, वो not similar है, ये सिमिलर नहीं है। तो इसमें रीजन कैसे फेल हुआ कि इनके कोरेस्पॉन्डिंग एंगल इक्वल नहीं हुए। चलो ये भी समझ में आ गया। अब अगला भी कोई देखे फिगर है, उस फिगर को भी समझते हैं, फटाफट इसको नोट करिए। ठीक है, ये फिगर में देखो क्या दिया हुआ है, अब इसमें एंगल सेम दे दिया लेकिन इनके रेशियो सेम नहीं। देखो ध्यान समझना, ये थ्री थ्री है इधर, इधर तो तीन में, ये देखो इसमें थ्री अपॉन में, अगर हमने उधर से थ्री अपॉन में ऐसे करते, इसके एंगल तो बराबर है, बस इस फिगर को सॉल्व नहीं करेंगे हमने। ऊपर थ्री इस वाले के देखो और नीचे इसके क्या है थ्री पॉइंट फाइव है, तो इसको कैंसिल करोगे तो आपका ये थ्री थर्टी अपॉन में थर्टी फाइव आएगा। मान लो ऐसे कर दिया हमने, डेसिमल हटा दिया इसका। अब क्या इसमें बराबर आएगा, अगर इन दोनों का देखा जाए तो ये थ्री थ्री है, इसको थ्री को थ्री से डिवाइड करोगे तो इसका वन आएगा, मतलब इनके करस्पॉन्डिंग साइड के रेशियो सेम नहीं आ रहे हैं। पिछले वाले में क्या था, वहां पर करस्पॉन्डिंग साइड के एंगल सेम नहीं आते इसलिए हम लोग सिमिलर नहीं थे। यहां पर एंगल सेम है लेकिन इनके करस्पॉन्डिंग साइड के रेशियो सेम नहीं, इसलिए इसके क्या है, ये दोनों आपके क्या, इन दोनों को हम बोल सकते हैं ये सिमिलर फिगर नहीं। अभी तो हम इस चैप्टर में जो पढ़ना था उस चैप्टर के बारे में नहीं बात कर रहे हैं। चैप्टर का नाम क्या है, triangle. triangle का बात ही नहीं चल रहा है, यहाँ क्वाड्रिलेटरल का चल रहा है। थोड़ा भैया triangle की भी बात कर लो, चलते हैं triangle पे बात करते हैं, triangle पे बात करते हैं और उसके हिसाब से हम उसको देखते हैं कि उसमें करस्पॉन्डिंग साइड और करस्पॉन्डिंग एंगल का क्या चर्चा है।
ठीक है, similarity ऑफ triangle. अगर कहीं पर भी दो सिमिलर triangle है तो हम उसको क्या क्या चीजें समझ सकते हैं। अच्छा, जितने भी पॉलीगन होते हैं जो मैंने पीछे पढ़ के आए हैं, अभी हमने पिछले स्लाइड में पढ़ के आए हैं, उसमें क्या लिखा गया, किसी भी पॉलीगन के अगर कोरिस्पॉन्डिंग साइड के के रेशियो सेम आ जाए या कोरिस्पॉन्डिंग एंगल इक्वल आ जाए तो हम बोलते हैं वो दोनों triangle क्या है या दोनों फिगर क्या है, सिमिलर है। तो यहां से अगर हमने ये दोनों सिमिलर हैं, अब उसके हिसाब से हम क्या समझ सकते हैं उसको समझना हमें, ठीक है। अगर हमने ए लिया, बी लिया और सी, ये सिमिलर फिगर है किसके, अगले triangle जो पी क्यू आर है, किसके, पी क्यू आर है। तो आप क्या बोल सकते हो, यहां से जैसे सिमिलर होंगे इनके कोरिस्पॉन्डिंग एंगल इक्वल हो जाएंगे, कोरिस्पॉन्डिंग एंगल इक्वल हो जाएंगे, क्या हो जाएंगे, कोरिस्पॉन्डिंग एंगल इक्वल हो जाएंगे और कोरिस्पॉन्डिंग साइड भी इक्वल हो जाएंगे। देखो मैं एग्जांपल के लिए ले ले रहा हूं, ठीक है। अब ये दोनों क्या है, सिमिलर हैं, सिमिलर हैं, तो इस ध्यान से इनके कोरिस्पॉन्डिंग साइड का रेशियो, ये सिमिलर हैं, हमें सिमिलर प्रूव नहीं करना, हमें चेक भी नहीं करना है, ये सिमिलर हैं तो इसका मतलब हम सीधे समझ जाएंगे इनके कोरिस्पॉन्डिंग साइड के रेशियो सेम है और कोरिस्पॉन्डिंग एंगल क्या है, इक्वल है, ठीक है। तो कोरिस्पॉन्डिंग साइड देखते हैं, देखो ए बी का कोरिस्पॉन्डिंग साइड कौन बनने वाला भैया, ए बी का कोरिस्पॉन्डिंग साइड क्यू आर बनने वाला, क्योंकि देखिए इनमें डबल का हर जगह दिख रहा है, तो इसका मतलब टू का डबल करोगे तो फोर आएगा, टू का डबल तो एट आ नहीं सकता, टू का डबल सिक्स भी नहीं आ सकता, इसलिए टू का डबल करोगे तो फोर आएगा। इसको हमने टू को डिवाइड करेंगे अगर फोर से तो ये कितना आ गया, वन बाई टू आ गया। ऐसे अगर हमने बीसी का बीसी का रेशियो देखे वो किसके बराबर आ जाएगा, बीसी का रेशियो जो आएगा वो क्यू पी के बराबर आएगा, क्यू पी के बराबर आएगा, यहां आएगा फोर अपॉन में एट, जिससे कैंसिल करेंगे वन बाई टू आ गया, ठीक है। और अगला अगला हमने जो एसी एसी अपॉन में एसी अपॉन में किसको करेंगे हमने, पी आर, एसी अपॉन में एसी की वैल्यू जो दिया गया थ्री और पी आर की वैल्यू सिक्स, इसको अगर कैंसिल करोगे तो वन बाई टू हो गया। अब यहां से क्या देख के मिला कि इनके करस्पॉन्डिंग साइड के रेशियो क्या हो गए, इक्वल हो गए। मतलब या तो बोल सकते हो इनके करस्पॉन्डिंग साइड प्रोपोर्शन में है, क्या है, प्रोपोर्शन में है, ठीक है। ये तो एक चीज आप जैसे भी कोई दो triangle सिमिलर दिया हुआ है तो वहां से एक चीज फाइंड कर सकते हैं, इनके करस्पॉन्डिंग साइड क्या है, क्या रेशियो सेम है। दूसरा चीज हमने क्या कर सकते हैं, दूसरा चीज हमने कर सकते हैं कि उनके करस्पॉन्डिंग एंगल इक्वल है। तो अब देखो ये इसके इस वाले साइड ए बी करस्पॉन्डिंग के सामने कौन सा एंगल बन रहा है, सी वाला, और एक करस्पॉन्डिंग किसके था, क्यू आर के था, इसके सामने कौन सा एंगल बनेगा, तो हम बोल सकते हैं एंगल सी जो इक्वल होगा किसके, बी के बराबर होगा। और एंगल एंगल फोर किसके कोरस्पॉन्डिंग था, एट के था, तो इसके सामने जो ये वाला एंगल बन रहा है और इसके सामने कौन सा एंगल बन रहा है, ये वाला बन रहा है, तो हम बोल सकते हैं एंगल ए इक्वल हो जाएगा किसके, एंगल are के। ठीक है, अब आगे जो बात करने वाले हैं कि एसी जो ये थ्री का और सिक्स से था, इसके सामने जो एंगल बन रहे बी और क्या बन रहे, एंगल बी इक्वल टू क्या हो जाएगा, एंगल क्यू हो जाएगा। इसको हम क्या बोलेंगे, ये कॉरेस्पॉन्डिंग क्या है, एंगल है। ठीक है, ये तब होते हैं जब दो ट्रायंगल सिमिलर हो जाए। अब आपको तो बिल्कुल अच्छे से समझ में आ गई, एक ही चीज को हमने कई सारे तरीके से समझा और बहुत तरीके से समझा। ठीक है, चलो अब इसके आगे हम लेते हैं थोड़े से आपके फिल इन the blank से एक्सरसाइज के उसको करते हैं, फिर अगला लेक्चर हम अगले एक्सरसाइज से शुरू करेंगे। उसमें हम क्या क्या पढ़ने वाले हैं। ट्रायंगल को सिमिलरिटी तो आपने देख लिया, सिमिलर अगर ट्रायंगल है तो वो कैसे होने वाला है। उससे पहले अगर हमने ट्रायंगल के अगर सबसे इंपॉर्टेंट थ्योरम की बात करें वो थेल्स थ्योरम है। थेल्स थ्योरम या B P T theorem, basic proportionality theorem, वो पांच या चार नंबर या तीन नंबर में पक्का आने वाले हैं आपका, इससे कम नहीं आएगा। तो इसलिए उस थ्योरम को पहले स्टार्ट करेंगे, फिर इसके बाद हमने क्या करने वाले हैं कि उसके एक्सरसाइज को सॉल्व करेंगे। चैप्टर ट्रायंगल के दो ही एक्सरसाइज है और अच्छे से कर जाओ, इसके एक्स्ट्रा क्वेश्चन भी हम करवाएंगे जिससे आपका क्या होगा और भी ट्रायंगल के अलग अलग टाइप के क्वेश्चन भी आप कर पाओ। चलो ठीक है, अब इसको हमने कर लिया, आगे हमने फिल इन the blanks थोड़ा सा समझते हैं, बाकी सारी चीजें आपने समझ रखा है। ठीक, एक्सरसाइज सिक्स पॉइंट वन, ठीक, इसमें बताइए फटाफट हम देखते हैं कि क्या होता है, कैसे आपको समझ में आ रहा है या नहीं आ रहा है। ये एक्सरसाइज का पहला ही क्वेश्चन है और दूसरा तीसरा क्वेश्चन तो सिमिलर ऐसे ही है जो हमने पीछे एग्जांपल को लेके करे, उसको आप देखते ही कर जाओगे। इसको समझ लेते हैं। ऑल सर्कल are congruent, क्या सारे सर्कल कॉन्ग्रुएंट हो सकते हैं? एक चीज तो मैंने बताया ही नहीं आपको, बताया क्या नहीं कि अगर कोई फिगर कॉन्ग्रुएंट है तो सिमिलर पक्का होगा, अगर कोई फिगर कॉन्ग्रुएंट है तो सिमिलर पक्का होगा, अगर कोई फिगर सिमिलर है तो जरूरी नहीं वो कॉन्ग्रुएंट हो। याद रखे रहना, ये सेंटेंस असर्शन और रीजन में आ सकता है, इसीलिए आपको क्या बोला मैंने करने के लिए, अगर कोई भी फिगर कॉन्ग्रुएंट है तो सिमिलर जरूर होगा, अगर सिमिलर है तो कॉन्ग्रुएंट हो भी सकता है, नहीं भी हो सकता है, वो जरूरी नहीं है। ठीक है, अब ऑल सर्कल are congruent, क्या सारे सर्कल क्या होते हैं, कॉन्ग्रुएंट होते हैं? नहीं भैया, सारे सर्कल को कैसे कॉन्ग्रुएंट कर सकते हो? कॉन्ग्रुएंट करने के लिए शेप और साइज दोनों जरूरत होता है, इसलिए इसका कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा, ये सिमिलर वाला हो जाएगा इसमें फिल इन the blanks में। और ऑल स्क्वायर are congruent, ये भी नहीं बोल सकते हो कि कॉन्ग्रुएंट में देखो स्क्वायर के सारे साइड इक्वल होते हैं, कोई छोटा बना सकते हैं, कोई स्क्वायर बड़ा बना सकता है, तो ये देखो इसमें कॉन्ग्रुएंट नहीं सिमिलर हो सकता है। ठीक है, ऑल ट्रायंगल्स are similar, अब वो कौन से सारे ट्रायंगल सिमिलर होंगे? सारे ट्रायंगल को सिमिलर तो नहीं कर सकते हो, वो इक्विलेटरल ट्रायंगल क्या होगा, सिमिलर हो जाएगा आपका। ठीक है, all equilateral triangle are similar, चाहे वो छोटा हो या वो बड़ा हो, जिसको हम बोल सकते हैं सारे इक्विलेटरल ट्रायंगल क्या होते हैं, सिमिलर होते हैं।
ठीक, अब अगली बात करते हैं कि देखो ये दिया, अब ये थ्योरम ही पूछ लिया जो हमने आगे पीछे पढ़ के आए थे, दो कंडीशंस। अगर कोई दो पॉलीगन्स को क्या करना है, सिमिलर करना है और सेम नंबर में है, तो हम उसको क्या बोल सकते हैं कि their corresponding angle are their corresponding equal angles, इनके एंगल्स क्या होंगे, इक्वल्स होंगे, और their corresponding side are, देखो इसमें इक्वल भर दोगे, इसमें क्या भरोगे इक्वल, और इसमें क्या बोलोगे प्रोपोर्शन या सेम रेशियो भरोगे, ये दोनों बात बराबर है। तो हमारा ये पहला एक्सरसाइज समाप्त हुआ। इसके आगे आप जो भी है वो एक एग्जाम्पल है और ये क्वेश्चन है, ठीक है। ये देखो दिया हुआ एग्जाम्पल देने के लिए एक सिमिलर फिगर का एग्जाम्पल दीजिए, एक विदाउट सिमिलर फिगर का एग्जाम्पल दीजिए। तो ऐसे करने के लिए हमने पीछे करके आया अभी बहुत सारे एग्जाम्पल, उसमें से कोई एग्जाम्पल उठा के दे सकते हैं। और इसके आगे एक क्वाड्रिलेटरल जैसा ही एक फिगर है, उसको क्या करना है आपको बताना है कि वो सिमिलर है या नहीं है। तो आज हमने क्या क्या सीखा, सबसे पहले triangle क्या होता है, triangle में साइड एंगल और वर्टेक्स क्या होते हैं, टाइप्स ऑफ triangle सीखा, इक्विलेटरल triangle, आइसोस्केलेस triangle, ऐसे करके हमने सारे चीज सीखा। फिर कॉन्ग्रुएंट सीखा, कॉन्ग्रुएंट का क्या होता है, कॉन्ग्रुएंसी क्राइटेरिया क्या होता है, और ये सारी चीजें हमने सीखा। फिर इसके बाद सिमिलर फिगर के बारे में जाना और similarity क्राइटेरिया के भी बारे में जाना। similarity क्राइटेरिया भी आगे पढ़ने वाले, लेकिन सिमिलर फिगर कैसे पहचानते हैं और कैसे समझते हैं, वो सारी चीजें सीखा। तो आज का चैप्टर आपको बहुत ही इंटरेस्टिंग लगा होगा और बहुत ही आसान कॉन्सेप्ट के साथ समझाया, और ऐसे ही आगे बने रहिए, हम सारे एक्सरसाइज खत्म करने तक और एक्स्ट्रा क्वेश्चन तक आपको ऐसी सिंपल और आसान तरीके से समझाएंगे। और अगर आपको बहुत अच्छे समझ में आया तो एक कमेंट करना ना भूलें, और ये वीडियो अपने दोस्तों को और अपने जो जिनको जरूरत हो उनको तक पहुंचाने में मदद करें, और उनसे आप आज के लिए इतना ही, धन्यवाद। नेक्स्ट लेक्चर में नेक्स्ट टॉपिक के साथ मिलते हैं।